इस क्वेश्चन में हमें एक फिगर गिवन है और उसमें कहा है कि A B equal to A C है। ए बी और ए सी इक्वल है और साथ में ये कहा है कि angle B E C B C कौन सा angle है बच्चे? पॉइंटर पे ध्यान देना। This one is 100 degree और हमें वैल्यू फाइंड करनी है x की, यानी कि ये x एक angle है जो कि उसका फुल नेम ए सी बी है, ये वाला angle x, और angle y find करना है, यानी कि angle बी डी सी। ये दो angle हमें फाइंड करने हैं। तो गिवन और टू फाइंड में हमने लिख लिया इधर। अब हम कैसे करेंगे ध्यान से समझना। सबसे पहले angle y find होगा, कैसे ध्यान से समझो। अब ध्यान दो बच्चा, ये quadrilateral B E C D, B E C D के चारों पॉइंट्स, चारों वर्टिसेस कह लो, कॉर्नर्स कह लो या पॉइंट्स कह लो, सर्कल के ऊपर लाई कर रहे हैं। Angle E B, C, D और बी, चारों पॉइंट्स सर्कल के ऊपर लाई कर रहे हैं ना। तो इसका मतलब ये जो क्वाड्रिलेटरल है ना, साइक्लिक हो। जब भी ऑल फोर पॉइंट्स क्वाड्रिलेटरल के सर्कल के ऊपर लाई करें तो क्वाड्रिलेटरल साइक्लिक होता है। और साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल की एक प्रॉपर्टी होती है कि उसके जो अपोजिट angle है ना, जैसे ये angle ई है, इसके अपोजिट कौन सा है? डी। मान लो आमने सामने वाले angle, जैसे angle ई और angle डी। इसी तरह से ये angle डी बी ई और डी सी ई, ये दोनों अपोजिट angle है। ओके, तो अपोजिट angle का जो सम होता है ना, each pair of opposite angle का हमेशा 180 होता है। यानी कि अगर हम B E C D quadrilateral लें तो एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होगा, तो हम लिखेंगे in cyclic quadrilateral B E C D, angle B E C जो कि हमें इसकी मेजर 100 डिग्री दी है, प्लस angle y या कह लो angle बी डी सी, अभी फुल नेम लिख देते हैं, B D C is equal to 180। Reason being sum of opposite angle of cyclic quadrilateral is 180। अब angle BEC हमें 100 डिग्री दी है और BDC क्या है, Y, तो 100 plus Y is equal to 180 degree. This implies that value of Y क्या होगी बच्चा, 180 minus 100। So this implies that Y is equal to 180 minus 100 क्या होगा, 80 डिग्री। तो Y की वैल्यू हमारी 80 डिग्री आ गई।
अब नेक्स्ट हमें x निकालना है। X देखो बेटा कौन से ट्रायंगल का पार्ट है? ट्रायंगल ए बी सी का है कि नहीं? यस सर है। तो अगर हमें ये एंगल पता चल जाए तो हम x की वैल्यू निकाल सकते हैं, क्योंकि हमें ये दिया है कि ए बी और ए सी इक्वल है। तो जो ए बी के सामने एंगल होगा और जो ए सी के सामने होगा वो इक्वल होंगे। तो ए बी के सामने कौन सा एंगल है? एक्स, और ए सी के सामने कौन सा है? ये वाला एंगल बी। तो ये दोनों इक्वल होंगे। तो सबसे पहले हम यही लिख देते हैं, फिर हम एंगल ए फाइंड करेंगे उसके बाद। तो हम लिखते हैं in triangle A B C, A B equal to A C given है, A B equal to A C given है, और इससे क्या प्रूव होता है कि angle A B C, angle A B C equal to angle A C B होगा, जो कि ए सी बी हमारा एक्स है, तो यानी कि दोनों एंगल हमारे एक्स हो जाएंगे, क्योंकि ए सी बी एक्स था और A B C A C B के इक्वल हो गया, तो ये भी एक्स हो जाएगा। और इसका रीजन क्या देंगे? Angles opposite to equal sides of a triangle are equal. अब देखो एंगल बी ए सी और angle B D C angle in same segment है। कैसे पता चल रही है सेम सेगमेंट पे है? तो सेगमेंट क्या होती है बच्चा? जैसे ये कॉर्ड हो गया बी सी, बी सी कॉर्ड हो गया, बी सी कॉर्ड के ऊपर वाला पार्ट और ये बी सी वाली आर्क ले लो, ये बी सी कॉर्ड और बी सी आर्क के बीच के एरिया को हम सेगमेंट कहेंगे। ये बड़ी वाली सेगमेंट मेजर सेगमेंट होगी और बीसी के नीचे वाली जो पार्ट होगा सर्कल का वो माइनर सेगमेंट होगी। अब मेजर सेगमेंट अगर हम शेड करें ना तो ये ये वाली है, देखो, ठीक है, ये वाली जो बीसी के अबव है, ये हमारी सेगमेंट हो गई। इस पे दो एंगल बन रहे हैं इसके अंदर जो शेडेड पार्ट है, कौन से दो एंगल बन रहे हैं? सर्कमफ्रेंस ऑफ द सर्कल पे देखेंगे हम, एक बन रहा है एंगल बी ए सी और एक बन रहा है एंगल बी डी सी। ये होंगे एंगल इन सेम सेगमेंट। क्या होंगे बच्चा? Angle in same segment. तो angle B A C is equal to B D C हम लिख देंगे, angle in same segment, angle in same segment.
अब आगे ध्यान देना बेटा, अब बी ए सी हमारा कितना हो जाएगा, angle B A C 80 degree, क्योंकि बी डी सी के इक्वल है और बी डी सी 80 है तो angle BAC भी 80 डिग्री होगा। अब हम क्या करेंगे, ट्रायंगल ए बी सी में angle sum property लगाएंगे। इसमें कौन से तीन angle है, एक तो angle BAC ही है, है कि नहीं, यस सर, और उसके अलावा angle ABC है प्लस angle ACB है। ये तीन angle है इस ट्रायंगल के, इज इक्वल टू 180 डिग्री, और angle sum property लिख देंगे हम ASP। अब BAC तो हमने 80 फाइंड किया अभी, ABC और ACB दोनों इक्वल थे और कितने थे, x, तो ये हो जाएगा x प्लस x, ABC की जगह भी x आ गया और ACB की जगह भी x आ गया, इज इक्वल टू 180। अब x प्लस x तो 2x हो जाएगा, लेकिन जो ये 80 है ना, ये 180 के साथ शिफ्ट होके माइनस 180 हो जाएगा, तो 2x is equal to 180 minus 80। So 2x is equal to 180 में से अगर 80 माइनस करते हैं तो 100 आता है। और x की वैल्यू क्या होगी बच्चा, इधर 2 मल्टीप्लाई बाय x है तो x is equal to क्या होगा, इधर ये मल्टीप्लाई हो रहा है तो इधर ये डिवाइजर में चला जाएगा, 100 डिवाइडेड बाय 2 हो जाएगा और ये कट हो गया, तो x की वैल्यू हमारी x is equal to क्या आ गया, 50। सो हमारी x और y दोनों की वैल्यू आ गई, x is equal to 50 and y is equal to 80।